बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारे सेकंड ईयर का फिफ्थ लेक्चर है। बेटा आज आज का हमारा टॉपिक है Ink jet printers, जो कि एप्लीकेशन है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की। प्यारे बच्चों, Ink jet printer एक ऐसी डिवाइस है जो हमारे कंप्यूटर में मौजूद सॉफ्ट फॉर्म में मौजूद डॉक्यूमेंट्स की हार्ड कॉपीज प्रोड्यूस कर सकती है। मैं इसको एक्सप्लेन करने के लिए ये जब पहले बताना चाहूँगा कि जैसे ही कंप्यूटर की टर्म टर्मिनोलॉजीज़ के अंदर जाएं, सबसे पहले हमें दो टर्म्स का पता होना चाहिए। कंप्यूटर के दो पार्ट्स हैं, एक हार्डवेयर और एक सॉफ्टवेयर। बेटे कंप्यूटर के वो तमाम पार्ट्स जिनको हम फिजिकली टच कर सकते हैं वो हार्डवेयर कहलाते हैं। For example mouse, keyboard, monitor, speakers, ये सभी के सभी फॉर चंद एग्जांपल्स मैंने पेश किए हैं हार्डवेयर की। इसी तरह कंप्यूटर के अंदर जो वो पार्ट्स जिन्हें हम टच नहीं कर सकते, फॉर एग्जांपल कंप्यूटर के अंदर हमारे पास जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस, जो हमारे सॉफ्टवेयर्स, जो हमारी विंडोज़ मौजूद हैं, ये हमारे सारे के सारे सॉफ्टवेयर्स कहलाते हैं। सॉफ्ट इसी तरह आप कंप्यूटर के अंदर जब आप वर्ड या फिर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या एक्सेल या कोई भी और एप्लीकेशन को यूज़ करते हुए कंप्यूटर के अंदर टाइपिंग कर लेते हैं, कंप्यूटर के अंदर अपने डॉक्यूमेंट लिख लेते हैं। फॉर एग्जांपल आपने एक लेटर लिख लिया है, कंप्यूटर के अंदर टाइप कर दिया। अब इस टाइप्ड डॉक्यूमेंट को आप चाह रहे हैं कि हार्ड फॉर्म में आप वो हासिल कर सकें, तो वो डिवाइस जो कंप्यूटर के अंदर सॉफ्ट डॉक्यूमेंट जो मौजूद है उसको हार्ड डॉक्यूमेंट में यानी पेपर पर कन्वर्ट कर सकती है, ऐसी डिवाइस को कहते हैं Ink jet printer. तो हम इसको यूं डिफाइन कर सकते हैं, an ink jet printer is a computer output device, यानी प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है, यानी कंप्यूटर से जो चीज़ें कंप्यूटर की आउटपुट देती हैं वो आउटपुट डिवाइसेस कहलाती हैं। फॉर एग्जांपल स्पीकर्स वगैरह, एलईडीज, कंप्यूटर के ऊपर जो लगी एलईडी हमारे पास होती है वो, और इसी तरह हमारा प्रिंटर, ये सारी आउटपुट डिवाइसेस कहलाती हैं, यानी जिससे कंप्यूटर हमें आउटपुट प्रोवाइड कर सकता है। तो हम कह सकेंगे an ink jet printer is a computer output device. Ink jet printer जो है वो एक ऐसी कंप्यूटर आउटपुट डिवाइस है that produces hard copy of soft documents, जिससे हमारे जो कंप्यूटर के अंदर मौजूद सॉफ्ट डॉक्यूमेंट्स है उसकी हार्ड कॉपी प्रोवाइड की जा सकती है। कैसे? By spraying ink on to paper. हाँ जी, जो लिक्विड इंक है उसको यूज करते हुए कागज पर स्प्रे करके हम सो कंप्यूटर के अंदर सॉफ्ट डॉक्यूमेंट को हार्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। बेटे Ink jet printer और फोटोकॉपियर और स्प्रे मशीन इस जैसी और एग्जांपल्स, ये सभी की सभी इन सब का प्रिंसिपल एक ही है जो कि है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का प्रिंसिपल क्या है? Similar charges repel each other and opposite charges attract each other. बेटे Ink jet printers की थोड़ी ब्रीफ हिस्ट्री बताता जाऊं तो Ink jet printers का बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो ट्वेंटी सेंचुरी में आया और ये टेक्नोलॉजी फर्स्ट टाइम जब डेवलप की गई वो 1950s की रेंज में थी। 1950 की दिहाई में ये first time ink jet printers बनाए गए और 1970 में ये कमर्शियल और इन अच्छी फॉर्म के अंदर, लेटेस्ट फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर दिए गए। और जो मेन इसके लीडर्स बने, जो कंपनीज ने लीड किया, वो एप्सन, एचपी और कैनन वगैरह थी। डियर स्टूडेंट्स, इस स्लाइड के अंदर आप देख सकते हैं कि दो का दो आ, हमारे पास Ink jet printers हैं, कलर प्रिंटर्स हैं और ये कॉन्टीन्यूस प्रिंटर्स कहलाते हैं। इसकी क्या टाइप्स हैं ये मैं अगली से स्लाइड्स के अंदर बताऊंगा। जो ये जस्ट ये रिप्रेजेंट करने के लिए कि एक्चुअली प्रिंटर क्या किस शेप का है और कैसे वर्क कर रहा होता है। इसके लिए आइए इसको अब डिटेल्ड इसकी कंस्ट्रक्शन और इसकी working को स्टडी करते हैं। बेटा हमारे पास Ink jet printers की थ्री टाइप्स हैं। Number one, continuous ink jet printers, यानी ऐसे Ink jet printers जिनके अंदर से मुसलसल हमारे पास ड्रॉपलेट्स प्रोड्यूस होते रहते हैं। अच्छा, ये ड्रॉपलेट्स कहाँ से प्रोड्यूस होते हैं, इसके लिए थोड़ा सा मैं पहले कंस्ट्रक्शन बता दूं, दोबारा मैं वापस आके टाइप्स बताता हूं। बेटे हमारे पास एक आम Ink jet printer के अंदर कुछ यूं असेंबली होती है कि हमारे पास सबसे पहले एक इंक रेजरवायर है, यानी हमारे प्रिंटर के अंदर एक छोटा सा पार्ट है जिसमें लिक्विड इंक डाल दी जाती है। उस, उस हिस्से को हम इंक रेजरवायर कहते हैं। इस इंक रेजरवायर के साथ एक स्मॉल पंप लगा होता है। उस पंप का काम है इंक रेजरवायर से इंक को लेना और आगे एक नोज़ल लगी होती है इंतहाई बारीक, जैसे हमारे पास शॉवर होता है क्लॉथ्स को प्रेस करने के लिए, उस शॉवर की अगली साइड पर हमारे पास बारीक सी नोज़ल लगी होती है। इसी तरह यहाँ पर भी आ, हमारे Ink jet printer के अगली साइड पर एक बारीक सी नोज़ल लगी होती है और ये पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स की मदद से वर्क करती है। पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स क्या होती हैं बेटे? ऐसे मटेरियल जिनको अगर कंप्रेस किया जाए और उनकी डायमेंशंस चेंज हो जाएं। फॉर एग्जांपल आपके पास एक पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल है और अगर आप उस पर एक्सटर्नल स्ट्रेस लगाएं, एक्सटर्नल फोर्स लगाएं और उसकी डायमेंशन यानी लेंथ, विड्थ या एरिया या शेप चेंज कर दें, तो इस एक्सटर्नल स्ट्रेस लगाने की वजह से उस मटेरियल के अंदर स्लाइट वोल्टेज पैदा हो जाती है, पोटेंशियल डिफरेंस पैदा हो जाता है। तो बेटे ऐसे मटेरियल्स पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स कहलाते हैं या पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल्स कहलाते हैं। तो ये पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल की बनी हुई हमारी इंक नोजल होती है। ये इसका नाम नोजल ऑफ प्रिंट हेड भी रखा जाता है। बेटे इसका काम है स्मॉल इंक ड्रॉपलेट्स प्रोड्यूस करना, यानी इंक रिजर्वायर से इंक आएगी, वो पंप वहाँ से इंक को गेन करेगा और पंप पुश कर देगा इंक को फोर्स के साथ इंक नोजल में, और इस इंक नोजल के अंदर से बारीक बारीक हमारी इंक के ड्रॉपलेट्स निकलेंगे और ये ड्रॉपलेट्स आगे हमारे पास यहाँ चार्जिंग टनल होगी या चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स होंगे, उसके अंदर से गुजरेंगे। और एक और पार्ट आगे लगा होगा वो हमारे प्रिंटर का, उसको कहते हैं डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स या डिफ्लेक्शन प्लेट्स। और बेटे इसके बाद हमारे पास इंक का जो वेस्ट हो जाती है इंक, वो चली जाएगी गटर में और गटर से दोबारा होती हुई इंक रिजर्वायर में। तो हमारे पास जो मेन पार्ट्स हैं Ink jet printer के, वो है नंबर वन इंक रिजर्वायर होनी चाहिए आपके पास, नंबर टू पंप होना चाहिए, number three nozzle of print head होना चाहिए, नंबर फोर चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स होने चाहिए, number five deflecting plates, charging, number seven charging control और नंबर एट गटर होना चाहिए। यानी ये हमारे पास एक बेसिक कंस्ट्रक्शन के चंद एक पार्ट्स हैं। बेटे अब यहाँ से जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि ये जो नोज़ल होती है, इस नोज़ल में से ड्रॉपलेट्स, इंक के ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। आइए अब टाइप्स को दोबारा देखते हैं। बेटे हमारे पास Ink jet printers की थ्री मेन टाइप्स हैं। Number one continuous ink jet printers, ऐसे Ink jet printers जिनके अंदर से जब उनको चला दिया जाए, ऑन कर दिया जाए, मुसलसल इंक ड्रॉपलेट्स निकलते रहते हैं। वो अगर उनके ड्रॉपलेट्स को ज़रूरत हो तो हम पेज पर फॉल करवाते हैं। कैसे, ये हम working में देखेंगे। और अगर हमें ज़रूरत ना हो तो हम उनको गटर में फॉल करवा के वापस ले आते हैं। तो ऐसे, ऐसे हमारे पास इंक, Ink jet printers जिनमें मुसलसल इंक ड्रॉपलेट्स निकलते हैं वो कहलाते हैं continuous ink, ink jet printers. दूसरे हैं demand on, drop on demand ink jet printers. बेटे इन, इन जो Ink jet printers के अंदर मुसलसल ड्रॉपलेट्स नहीं निकलते, बल्कि जब हमें ज़रूरत पड़ती है सिर्फ प्रिंटिंग की तभी ऐसा होता है। और इसके अंदर एक और प्रॉब्लम भी है कि इसमें डायरेक्ट जो ड्रॉप्स हैं, जिस जो हमारे पहला प्रिंटर था कॉन्टीन्यूस Ink jet printer, वहाँ से ड्रॉप्स सीधे डायरेक्ट पेज पर फॉल करते हैं, बल्कि लेकिन drop on demand ink jet printers के अंदर ड्रॉप्स निकलेंगे हमारी नोजल से और यहाँ से एक जिस तरह फोटोकॉपी मशीन है वहाँ उस, उस जैसा एक ड्रम होता है उस पर फॉल करेंगे और उस ड्रम से मज़ीद आगे पेपर पे कन्वर्ट होंगे। तो ये टू स्टेप प्रोसेस होता है। थर्ड है हमारे पास है phase change ink jet printers. बेटे ये ऐसे Ink jet printers हैं।
जिनके अंदर सॉलिड इंक मौजूद होती है, सॉलिड फॉर्म के अंदर ड्राई इंक होती है। और ये ये सबसे पहले हीट करते हैं हम इसकी इंक को Ink jet printer के अंदर, और इसकी इंक हीट होने के बाद सॉलिड फॉर्म से लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है और उसके बाद आ, हम लोग जो हैं इससे प्रिंटिंग कर सकते हैं। ये इन सर इनमें से सबसे एफिशिएंट जो है वो drop on demand ink jet printer है। इसके अंदर जो ड्रॉपलेट्स प्रोड्यूस होते हैं वो हीट की मदद से प्रोड्यूस होते हैं। मतलब इसकी नोज़ल के अंदर एक इलेक्ट्रिक कनेक्शन लगाया जाता है। जो ही हम प्रिंटर को ऑन करते हैं, इस इलेक्ट्रिक कनेक्शन की वजह से नोज़ल हीट अप हो जाती है और हीट अप होने की वजह से यहाँ पर इंक ऑलमोस्ट वेपर्स की फॉर्म में छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स बन के निकल आती है। और इस ये drop on demand ink jet printer जो हैं ये बहुत ही फाइन प्रिंटिंग जैसे बार कोड्स वगैरह उन लाइंस की स्मॉल और बड़े करीब करीब जहाँ प्रिंटिंग की ज़रूरत होती है फाइन वहाँ यूज़ किए जाते हैं। लेकिन जो हमारा जो आज का टॉपिक है वो वो जो हमारी बुक में सेकेंड ईयर में मौजूद है पीटीबी की, वो है कॉन्टीन्यूस Ink jet printer की बात की जा रही है। बेटे आइए working की तरफ देखते हैं। Ink jet printer की working के लिए हमें ये छोटी सी हमने एनिमेशन यूज़ की है, गिफ फाइल यूज़ की है। ये ये जो गिफ फाइल है वो आपकी बुक में मौजूद नहीं है, लेकिन आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए ये फाइल यूज़ की गई है। बेटा सबसे पहले हम जानते हैं कि हमारे पास एक इंक रेजरवायर था। इंक रेजरवायर के अंदर यहाँ देखिए थ्री इंक रेजरवायर शो की गई, एक मेन इंक रेजरवायर है और ये हमारे पास आ, दूसरा सब और तीसरा मेकअप इंक रेजरवायर है। यानी हमारे पास एक या एक से ज़्यादा इंक रेजरवायर्स हो सकते हैं। अगर हमें सिर्फ ब्लैक कलर की प्रिंटिंग करनी है तो जस्ट एक इंक रेजरवायर रिक्वायर्ड है, और अगर हमें कलर्ड प्रिंटिंग चाहिए तो हमें ऑलमोस्ट चार इंक रेजरवायर्स चाहिए होते हैं। तो बेटे सबसे पहले एक पहला पार्ट था हमारे पास Ink jet printers का कि हमारे पास इंक रेजरवायर है। इंक रेजरवायर से हम लोग इंक को पंप में भेजते हैं और पंप से यहाँ से इंक पुश होती हुई हमारे नोज़ल ऑफ प्रिंट हेड में चली जाती है। यहाँ देखिएगा ये थोड़ी सी डायग्राम डिफरेंट है क्योंकि डिफरेंट प्रिंटर्स के लिए जस्ट ये एनिमेटेड वीडियो है, इसको सिर्फ समझने की ज़रूरत है। तो बेटे नोज़ल ऑफ प्रिंट हेड जो है वो यहाँ से देख सकते हैं कि मुसलसल कॉन्टीन्यूसली ड्रॉपलेट्स इंक के प्रोड्यूस कर रहा है, उस इंक के जो यहाँ से इंक रेजरवायर से आई है। इंक रेजरवायर से पंप में गई और पंप से होती हुई नोज़ल में, और नोज़ल का काम है हमारे पास स्मॉल ड्रॉपलेट्स प्रोड्यूस करना। अच्छा बेटे ये जो ड्रॉपलेट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं इन ड्रॉपलेट्स का साइज 0.1 मिलीमीटर यानी 1 into ten raise to power minus four metre होता है। और बेटे इनकी तादाद तकरीबन 1.5 point five into ten raise to power five droplets per second, यानी एक सेकेंड में ये इंतहाई स्मॉल ड्रॉप्स तकरीबन डेढ़ लाख की तादाद में पैदा होते हैं। और यानी नोज़ल एक सेकेंड में one one point five lakh droplets produce करती है और ये ड्रॉपलेट्स जो मूव कर रहे होते हैं उनकी स्पीड है 18 मीटर पर सेकेंड। अच्छा बेटे, ये जो नोज़ल है हमारे पास, ये बैक एंड फोर्थ आगे पीछे मूव कर रही होती है, ऊपर नीचे भी मूव कर सकती है। ये क्यों? ताकि डॉक्यूमेंट पर क्लियर प्रिंटिंग करवाई जा सके। ये हमारी जो गिफ्ट फ़ाइल है वो बड़ी ज़बरदस्त है। इसकी, इसका जो नेक्स्ट पॉइंट है वो हम लोग अगली स्लाइड के ऊपर देखते हैं। बेटा, जब आप लोगों ने कोई भी सॉफ्ट डॉक्यूमेंट बना लिया, मतलब आपके कंप्यूटर के अंदर सपोज़ आपने चंद लाइंस या एक पेज आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में लिख लिया, अब आप चाहते हैं इसको प्रिंट करें, तो बेटे आपके, आपने जो पेज टाइप किया है उस टाइप्ड पेज पर दो तरह के एरियाज़ हैं। नंबर वन, जहां वर्ड्स मौजूद हैं उनको हम डार्क एरियाज़ कहेंगे, और जहां पर वर्ड्स नहीं हैं यानी वर्ड्स के दरमियान की जगह वो वो हमारे ब्लैंक एरियाज़ यानी खाली जगह होंगी। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम देखते हैं कि ब्लैंक जो जगह है वो पेपर पर कैसे क्रिएट करनी है। पहले स्टेप में ये होता है कि हमारा कंप्यूटर ख़ुद देखता है कि अब हमें कंप्यूटर के अंदर एक वर्ड लिखने के बाद सपोज़ दूसरे वर्ड के दरमियान ब्लैंक स्पेस थी, अब कंप्यूटर चाह रहा है हमारे पेज पर जिसको हमने प्रिंट करना है वहाँ ब्लैंक स्पेस यानी वहाँ इंक ना आए। तो कंप्यूटर के अंदर एक पार्ट मौजूद है जिसे हम चार्जिंग कंट्रोल कहते हैं। ये इंस्ट्रक्शंस देता है हमारे प्रिंटर के चार्जिंग इलेक्ट्रोड को और ये ऑन कर देता है इसको। क्या अब मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि जब हमारा कंप्यूटर ये चाहता है कि हमारी इंक पेपर पे ना जाए और कागज़ ब्लैंक रहे, तब हमारा चार्जिंग कंट्रोल पार्ट जो कंप्यूटर के अंदर होता है इंस्ट्रक्शंस देता है किसको, हमारे प्रिंटर के चार्जिंग इलेक्ट्रोड को, और उसे ऑन कर देता है। बेटे इसको ऑन करते ही इसके अंदर से गुजरने वाले जो ड्रॉपलेट्स होते हैं वो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से चार्ज हो जाते हैं। तो अब हमारे पास जो इंक ड्रॉपलेट्स थे जो कि बहुत ही टाइनी फॉर्म में थे वो चार्ज्ड ड्रॉपलेट्स बन गए। अब ये जो चार्ज ड्रॉपलेट्स हैं वो स्ट्रेट मूव करते हुए जैसे ही डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स में से गुजरेंगे, डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स पर मुसलसल हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया होता है, यानी इन डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स को हमने पोटेंशियल अप्लाई कर रखा है, बैटरी लगाई रखी है इनके गिर्द, एक एक के गिर्द पॉजिटिव एक के गिर्द नेगेटिव टर्मिनल अप्लाई किया हुआ है। इन डिफ्लेक्शन प्लेट्स के दरमियान इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो बेटे ये जो हमारे चार्ज ड्रॉप्स आ रहे हैं, ये चार्ज ड्रॉप्स इन प्लेट से अट्रैक्शन या रिपल्शन फील करते हुए, कूलम अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फील फोर्स फील करते हुए बेंड कर जाएंगे अवे फ्रॉम पेज, यानी स्ट्रेट नहीं जा पाएंगे। स्ट्रेट सामने पेपर रखा हुआ है।
अगर ये स्ट्रेट जाते तो ये पेपर पर इंप्रेशन प्रोड्यूस कर देते, लेकिन हमारा मकसद है इन ड्रॉपलेट्स को वहाँ पर पेज तक पहुँचने से रोकना। लिहाजा हमने चार्जिंग इलेक्ट्रोड को ऑन किया। यहाँ से चार्जिंग इलेक्ट्रोड को ऑन करते ही हमारे इसके अंदर से गुजरने, चार्जिंग इलेक्ट्रोड के अंदर से गुजरने वाले ड्रॉपलेट्स चार्ज हो गए और ये चार्ज ड्रॉपलेट्स जो ही डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स में से गुजरे तो कूलम रिपल्सिव और अट्रैक्टिव फोर्सेस की वजह से ये, ये ड्रॉपलेट्स बेंड हो जाएँगे किसकी तरफ, ये हमारे पास जो वेस्टेड इंक वाला पार्ट है जिसको हम गटर कहते हैं उसकी तरफ बेंड हो जाएँगे और हमारा कोई ड्रॉप भी पे, पेज पर फ्लो या पेज पर डायरेक्ट इन कांटेक्ट नहीं आएगा। इस तरह हमारा पेज ब्लैंक रह जाएगा। और नेक्स्ट स्लाइड पर हम देखेंगे जब हमें प्रिंट करना होता है कोई वर्ड तब कैसे, या यानी इंक प्रोड्यूस करनी होती है तब हम क्या करते हैं। बेटा अब आप सपोज कीजिए कि आपके कंप्यूटर के अंदर आपने कोई वर्ड लिखा है, उस वर्ड को आपने प्रिंट करना है, यानी आप चाह रहे हैं कि आपके पेज पर इंक की मदद से वो वर्ड लिखा जाए। इन शॉर्ट आप चाह रहे हैं कि इंक ड्रॉपलेट्स आप पेज पर फॉल करें। तो बेटे जब, जब हमारा कंप्यूटर ये महसूस करता है कि हमारा इंक ड्रॉपलेट्स पेज पर फॉल करने चाहिए, तो कंप्यूटर के अंदर जो चार्जिंग कंट्रोल है वो इंस्ट्रक्शंस देता है हमारे चार्जिंग इलेक्ट्रोड को और इसे ऑफ कर देता है। पहले ये ऑन था जब हमें इंक नहीं चाहिए थी पेज पर, अब ये ये ऑफ कर दिया गया, किसने? कंप्यूटर ने खुद ही इसको इंस्ट्रक्शंस देके इसे ऑफ कर दिया। अब ये जब ये चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स ऑफ हो गए तो बेटे इन इलेक्ट्रोड्स के दरमियान में से गुजरने वाले ड्रॉपलेट्स अनचार्ज गुजरेंगे, क्योंकि ये पहले भी ड्रॉपलेट्स अनचार्ज हैं और अब चार्जिंग इलेक्ट्रोड के दरमियान इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, सो ये इलेक्ट्रिक ये चार्जेस सॉरी ये ड्रॉप्स अनचार्ज यानी न्यूट्रल वे से गुजर जाएँगे। अब ये न्यूट्रल ड्रॉपलेट्स हैं जब ये डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स के दरमियान जाएँगे तो बेटे क्योंकि न्यूट्रल चीज़ को कोई भी चार्ज अट्रैक्ट नहीं कर सकता, लिहाजा डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स इन ड्रॉपलेट्स को किसी डायरेक्शन में बेंड नहीं कर पाएँगी, यानी इन न्यूट्रल ड्रॉपलेट्स पर इन डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स का कोई असर नहीं होगा और ये न्यूट्रल होने के नाते अपना मोशन जारी रखेंगे और स्ट्रेट सामने रखे हुए कागज़ पर गिरेंगे और इंप्रेशन प्रोड्यूस करेंगे। तो दोबारा रिपीट करता हूँ, जब हमें जब हमें पेपर पर ब्लैंक एरियाज यानी वाइट एरियाज रखने होते हैं तो बेटे charging control electric charging electrodes को ऑन कर देता है और उसकी वजह से इसके चार्जिंग इलेक्ट्रोड के अंदर से गुजरने वाले ड्रॉपलेट्स चार्ज होने के बाद डिफ्लेक्टिंग प्लेट से बेंड होकर गटर में चले जाते हैं और पेज पर कोई ड्रॉपलेट नहीं पहुँच पाता, जिसकी वजह से पेज ब्लैंक रह जाता है। और लेकिन जब हमें कोई वर्ड पेज पर प्रोड्यूस करना हो, यानी हमें हमें पेज, अपने पेज पर इंक चाहिए हो तो हमारा कंप्यूटर का चार्जिंग कंट्रोल इंस्ट्रक्शंस देता है चार्जिंग इलेक्ट्रोड को और वो उसको ऑफ़ कर देता है और इस ऑफ़ करने की वजह से इसके अंदर से गुजरने वाले इंक ड्रॉपलेट्स न्यूट्रल वे से गुजर जाते हैं और ये न्यूट्रल वे से गुजरने के बाद, यानी न्यूट्रल रहते हुए डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स में से अनडिफ्लेक्टेडली गुजर के सामने रखे पेपर पर फॉल करते हैं, जिसकी वजह से कागज़ के ऊपर ये परमानेंट इंप्रेशन प्रोड्यूस कर सकते हैं। आइए जो पहले एनिमेटेड वीडियो देखी थी, उसी को दोबारा देखते हैं एक बार, ताकि हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके कि किस तरह हम जब चाहें अपने चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स को ऑन ऑफ़ करके हम लोग इंक इंक को पेपर पर पहुँचा या ना पहुँचा सकते हैं। जी तो डियर स्टूडेंट जो हमने सारा प्रोसेस पढ़ा है Ink jet printer का, देखिए इस डायग्राम से क्लियर हो रहा है, इसको रिवाइज कर लेते हैं। इस डायग्राम में देख सकते हैं कि सबसे पहले हमारे पास क्या होना चाहिए, इंक सप्लाई। इंक सप्लाई हमारे पास वो एक, दो, तीन या चार बॉटल्स की फॉर्म में, यानी जितने कलर्स हमें ज़रूरत हो उनकी फॉर्म में अवेलेबल हो सकती है। तो सपोज हमारे पास एक इंक सप्लाई है, इंक सप्लाई या इंक रिजर्वायर जो है वो कनेक्ट की जाती है डायरेक्ट हमारे इंक पंप के साथ। ये पंप यहाँ से इंक सक करके आगे प्रोवाइड करता है नोज़ल को और नोज़ल में से कॉन्टीन्यूसली ड्रॉपलेट्स प्रोड्यूस हो रहे होते हैं। ये ड्रॉपलेट्स का हम चाहें तो इनको पेज पर जाने दें, हम ना चाहें तो इनको गटर की तरफ बेंड कर दें। उसके लिए क्या कहा मैंने, अगर हम लोगों को अपने डॉक्यूमेंट यानी अपने पेज को ब्लैंक रखना है और हम चाहते हैं कि हमारी इंक हमारे पेज पर ना पहुंचे, तो उसके लिए हम चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स, ये जो नज़र आ रहे हैं चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स, ये हम लोग ऑन कर देते हैं। चार्जिंग, ये लीजिए, ये देखिए चार्जिंग इलेक्ट्रोड के गिर्द मेरा पॉइंटर घूम रहा है। जैसे ही हमें पेज पर इंक ना चाहिए हो, हम चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स को कंप्यूटर से ऑन करते हैं इंस्ट्रक्शंस देके, और इसकी वजह से हम इस चार्जिंग इलेक्ट्रोड के अंदर से गुजरने वाले ड्रॉपलेट्स ऑन ऑन चार्ज होने की वजह से हमारी डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स में से जब गुजरते हैं तो वो गटर की तरफ मुड़ जाते हैं। तो आप देख सकते हैं ज़्यादातर ब्लू ड्रॉपलेट्स जो हैं वो गटर में जा रहे हैं। हाँ जी, ये दरमियान में से कोई जो चंद ड्रॉपलेट्स हमें ज़रूरत होती है पेज पर गिराने की, ये फॉल करवा के वर्ड्स लिखने की, जिस तरह यहाँ पर ई लिखा जा रहा है वो मुख्तलिफ वे से ये देख सकते हैं आप लोग। तो उस वक्त जब हमें इंक पेपर पर पहुँचानी हो, हम कंप्यूटर को यूज़ करते हुए चार्जिंग इलेक्ट्रोड्स को ऑफ कर देंगे और ऑफ करने से इसके अंदर से गुजरने वाले इंक ड्रॉपलेट्स न्यूट्रल वे से गुजरेंगे और ये न्यूट्रल ड्रॉपलेट्स डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स में से गुजरने के बाद ये डिफ्लेक्ट नहीं होंगे और ये सीधे पेज के ऊपर फॉल कर जाएंगे और ये जो इमेज हम चाहते हैं वो बना देंगे। तो ये आपके सामने होल वीडियो मौजूद है। अगर किसी बच्चे का कोई क्वेश्चन हो तो वो मुझे व्हाट्सएप पर पूछ सकता है। Thank you बच्चों, इंशाल्लाह आज के लिए इतने ही, बाकी का कल मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।